नमस्कार आप सभी का राज के महाविदयले श्री करणपूर की योट्यूब चैनल में स्वागत है आज हम बीजी दुट्य वर्ष में प्रतम प्रश्ण पत्र मानो भुगोल की विशे में निश्चेवाद की विचारधारा का अध्यन करें में मनुष्य का अपने पर्यावर्ण से वही संबंद है जो की अन्य पराणियों का लेकिन मानो दुआरा अपने बुद्धी के विकास के दुआरा पर्यावर्ण से बदलते हुए संबंद बनाए हैं जिस प्रकार से अन्य प्राणी अपने वातावरन के साथ संबंद स्थापित करते हैं, वैसे ही मनुष्य ने किया हले किन अपने मानसिक शक्ती के कारण, जहां पहले वहें वातावरन के अनुसार जंगली जीवन जिया करता था, धीरे धीरे वहें सभ्यता का विकास हुआ, गाउन नगरों का उद्वा हुआ, परिवहन के साधनों का विकास हुआ, और उन्नत तकनिकी की वज़े से जहां पहले आदिम किर्शी किया करता था, वह स्थाई रूप से किर्शी करने लगा हैं, और भी नए परिवर्तन आदुन हुई तो कभी लाब भी हुआ, मनुष्य ने अपने इच्छा को महत्व देने के कारण प्रयावरण में विभिंताई उत्पन की है, मनुष्य की सभ्यता में जो परिवर्तन आया, उसका मुख्य कारण अद्योगी करन था, अद्योगी करन से प्राकर्तिक संसाधनों का दोह तिवर्गति से हुआ, जिस से मानुष्य की आवसकताओं की पूर्ति होने लगी और यह आवसकताई विलासता की वस्तों में बदल गई, उसकी वज़ा से अधिक दोहन से जिवास्मिय उर्जा का प्रसार भी अभूत पूर्गति से हुआ, पेटोलियम बदार, कोईला, प् करती गैस, इनको जलाने से उर्जा मिलने लगी, इस परकार की उर्जा से नगरों में प्रतिवर्ष दस हजार केलोरी उर्जा प्रतिवर्ग सेंटीमेटर का अतिरिक्त उतुपादन होता है, जब उर्जा का उतुपादन होता है, तो जिवास्में जो इंदन है, वे खतम हो होने लगते हैं और वातावरण में परदूशन का फैला होता है मनुष्य एवां वातावरण के परसपर संबंदों में विद्वानों के अलग-अलग दर्ष्टी कौन है एक और कहा जाता है कि मनुष्य को वातावरण में अन्य जीव जुन्तों की बांती प्राकर्तिक प्रेस्टी कौन है कि मनुष्य विक्षित प्राणी है वेकुषागर बुद्धी से प्रयावरण के विभिन घटकों को अपने अनुकूल बना सकता है निश्चवाद इसे प्रयावरण ये निश्चवाद भी कहते हैं इस विचारधरा के अनुसार मनुष्य को प्रकर्तिक वातावरण के निर्देशों की पालना करने चाहिए अरुस्तु ने अपनी पुस्तक राजनिती लिखी और उसमें बताया कि यूरोप के ठंडे देशों के जो निवासी हैं वो बहाद दूर होते हैं यानि सक्तिशाले होते हैं किन्तु विचारों एवं तक्निक की कोसल में कमी पा जाती हैं और जो एशिया के लोग हैं वो विचारों और कुशल होते हैं पर तो उत्सा ही नहीं होते हैं और ये जो बात उन्होंने कही यानि जो मनुष्य है मनुष्य पे किसका प्रभाव है जलवायू का प्रकर्ति का प्रकर्ति का प्रभाव जलवायू का प्रभाव उसके अनुसार अरुस्तर ने कहा यूरोप के लोग बहादूर है जबकि एश्या के लोग बहादूर नहीं है उन्होंने कहा कि एश्या के लोग विचारवान है जबकि एश्या के लोग विचारवान नहीं है ये इस विचारदारा में ऐसा अरस्तू नहीं कहा Frederick Redgel को प्रेवरनिये निश्चेवाद का जनम दाता का आ रहेता है Frederick Redgel जर्मन बुहुल वेता थे और प्रेवरनिश्चेवाद का जनम भी जर्मनी में माना जाता है इन्होंने बताया कि प्राकर्तिक वातावरण के तत्वों जैसे दरातल की बनावट, क्लाइमेट, वेजिटेबल, आदी में मानुव के में दिजिटिल समंद पाई जाते हैं और जिनमें प्रावने तत्व अधिक प्रभाव साली होता है, जो मानुविय केरिय कलापों को नियंतरित करता है और उनके अनुसार क्या है, कि जो हमारे बुध्धी है, सस्कर्टी, सबबेता के उपलब्दियों के तुलना एक चिडिया की सुटन्त रुडान से नहीं की जा सकती है उसकी तुलाइक पोद्धे कि तने से की जा सकती है क्योंकि हम सदेव पिर्त्वी से जुडेवे है हिपोकेटर्स की पूस्तक एयर, वाटर एंड पलेसेज में प्रयवर्णिया प्रभावों को स्पस्ट करते हैं कि युरोपीय लोग द्वरा एशया पर किये आकर्मन का परभुक कारण युरोप की कठोर और परिवर्त अंसील जिलवाई है जिसके परवाव से युरोप की लोग कठीन परिश्वमी होते हैं जबकि एशया की लोग अराम पसंद होते हैं कालिटर की पुस्तक थी युरोप या युरोपा इसमें उन्होंने मानव केंदरित विचारधारा का महतोड़ा दे फ्रेडरिक लीपले फ्रांस यसी समाज सास्त्री थे उन्होंने एक महतोपूर्ण सिधान्त प्रयवन और समाज के समंदों के बारे में समीकरन दी स्थान कारे लोग इसका विप्राई यह है कि किसी स्थान का वतवरन उस पर देश में किये जाने वाले कारे के प्रकार को निश्चित करता है और कारे के दौरा समाजिक संग्ठन इस्चित होता है जिस परकार का स्थान होगा उसी परकार के वहाँ कारे किये जाएंगे और उसी कारे के अनुसार वहाँ की समाजिक संग्ठन की सरंचना होगी एलन चर्चिल सेंपुल की पुस्तक थी Influences of Geographical Environment उन्होंने मनुष्य की तुलना पृत्वी तल की उपज के रोम में की है उन्होंने कहा कि मनुष्य पृत्वी तल की उपज है इस कार्थ के वह इतना ही हम नहीं लगा सकते कि वह पृत्वी का बच्चा है या पृत्वी की संतान है उसकी धूल का कण है और प्रित्वी माता ने उस बच्चे का पालन कोशन किया है उसके लिए ड्यूटी निश्चित किये हैं उसके तिमाग में जाकर के उसके विचारों को विचारों के दिशाओं को मोड़ा है उसके समक्ष, समस्याएं उपस्तित की है उसके शरीर को उन समस्याओं को सोल करने पर बल मिलता है उसकी बुद्धि में तिवरत आती है उसके सामने समस्याओं रखी है नो संचालन की किर्शी में सिंचाही की लेकिन साथ साथ प्रकर्टी ने उसे उनके हलका भी हुपाए बताया है इस परकार इन विद्वानों की विचारों से जिन्होंने वातावरन निश्चेवाद को महत्व दिया इन्होंने प्रकृति को ही अधिक महत्वपूर्ण माना है और इन विद्वानों की अलोचना ही भी की गई ऐसा बताया गया कि समान जो बोगोलिक दशायें वाले पर्यावरन है उन में मानुव की भूमिका एक समान नहीं है उनके संस्कर्टी एक नहीं है टुंड्रा प्रदेश की समान की बोतिक दशायें उतरी कनाड़ा और साइबिरेम सीट्रित है जिसे टुन्डरा प्रदेश की उतरी कराड़ा में सी टृतू, साइबेरियम सी टृतू लेकिन इन ख्षेतरों के जो निवासी हैं, चुक्ची, लेप्स, एसकिमो इनके किर्यकलापों में विभिनता मिलती है उनके रहन सहन में विभिनता मिलती है इसे जर्मन की विद्वान हुए हीगल, उन्होंने का मेरे सामने बुगोलिक ये जो नियतवाद, निश्चेवाद है, इसके बात मत करो जिस तान पर पर परे लोग, युनानी लोग रहते थे, अब वहां तुर्की लोग रह रहे हैं तो जिलवायू के अनुसार लोगों के रहन सहने के अधार कराव जो ये विचार धारा बनाई है, इसमें कोई भी दम वाले बात नहीं है और विज्ञानिकों ने शीतरित्व के पास ठंडे ख्षेत्र में उचक शांसों कर रूस के आजपास गेहूं गाया है और उसकी प्रतियक्र उपज में भी भरदी की है पश्चमी राधस्थान में, सुष्क मरुस्थल में, इंदरा गांधी नहर का विस्तार कर उस अनुपजाव भाग में सगन ग्रिशी विक्षित की है इस प्रकार मानव भुगोल की जो विचारदारा निश्चय वादरिशन प्रकृतिक कितत्व को महत्व दिया गया है विपेन विद्वानोंने उसके विपक्स में इतरक दिया